बिना तेल का हल्का फुल्का नाश्ता सभी को पसंद आता है, वो भी तब जब इतना स्वादिष्ट हमारा नाश्ता बने। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये मिनी इडलीज़ जो आपको बहुत पसंद आने वाली है। इनका बहुत ही यूनिक सा एक फ्लेवर आता है जो हम बहुत आसान तरीके से बना के तैयार करेंगे। सिर्फ पाँच मिनट में बनके ये तैयार हो जाती है और एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनती है, एकदम परफेक्ट। तो रेसिपी को बिल्कुल भी मिस ना करें। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो चलिए आज की मिनी idli की रेसिपी शुरू करते हैं।
अगर आपको मेरी recipes अच्छी लगती हैं तो channel को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
idli ka nashta बनाने के लिए सबसे पहले हम एक cup सूजी ले लेंगे, इसे हम बोल में डाल देते हैं। आपको ध्यान रखना है यहाँ पे हम जो सूजी इस्तेमाल कर रहे हैं वो बारीक वाली लेनी है। सूजी को आप ग्राइंडर में पीस के बारीक भी कर सकते हैं। आधा cup में हमने यहाँ पे दही डाल दी है। दही आपको फ्रेश इस्तेमाल करनी है और थोड़ी गाढ़ी दही का इस्तेमाल करें। उसके बाद उसी cup से मैंने आधा cup पानी भी डाल दिया है इसमें। तो टोटल अभी हमने यहाँ पे आधा cup पानी डाल दिया है, दही है आधा cup इसमें, तो इसे अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं। तो सूजी को आप इसमें मिक्स कर दें अच्छे से और आप देख सकते हैं ये काफ़ी ज़्यादा गाढ़ी हो गई है। तो हम इसमें पानी और डाल देते हैं। तो आधा cup पानी मैं और डाल रही हूँ इसमें। तो टोटल यहाँ पे हमने एक cup पानी डाल दिया है और इसे मिक्स कर देते हैं। जब तक ये स्मूथ नहीं हो जाए आप इसे मिला दें। मिला देने के बाद हमें इसे फर्मेंट करने के लिए रखना होगा। तो कम से कम दस मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देते हैं कवर करके। उसके बाद हम इसकी idli बनाएंगे। तो जब तक हम idli का मोल्ड तैयार कर लेते हैं तो मैं यहाँ पे idli मोल्ड तो नहीं ले रही हूँ, अप्पा मोल्ड लिया है जिसमें हमारी मिनी idli बनके तैयार होगी। आप चाहें तो इन्हें idli मोल्ड में भी बना सकते हैं, ये उसमें भी आसानी से बन जाएगी और इसमें भी बहुत अच्छी बन जाएगी। तो यहाँ पे मैंने मोल्ड को अच्छे से पहले हल्का सा ऑयल लगा के ग्रीस कर दिया है। ऐसा करना ज़रूरी भी नहीं है, आप चाहें तो डायरेक्ट इसमें बैटर डाल सकते हैं, तब भी ईजिली निकल जाता है, पर एज अ सेफ्टी साइड हमने इसको ग्रीस कर दिया है। अब हम यहाँ पे बैटर की तरफ आते हैं और बैटर भी हमारा अच्छे से फूल गया है, यानी जो सूजी है वो थोड़ी सी फूल गई है। तो अब हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। तो आप दस मिनट के लिए इसको रेस्ट ज़रूर दें ताकि आपकी idli अच्छी बने। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे हल्दी डाल दी है, आप चाहें तो डालें या फिर वाइट idli भी बना सकते हैं। हल्दी डालने से जो idli का कलर है वो येलो हो जाता है, जो दिखने में और भी अच्छा लगता है। लेकिन अगर आपको वाइट पसंद है तो वाइट ही आप बना सकते हैं। थोड़ा सा मैंने इसमें नमक भी डाल दिया है स्वाद के अनुसार। अब हम इसमें कुछ एडिशनल चीज़ें डालेंगे, जैसे मैं यहाँ पे Capsicum डाल रही हूँ बारीक कटी हुई, थोड़ी सी मैंने शिमला मिर्ची ले ली है, थोड़ा सा धनिया ले लिया है, तो थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया डाल देंगे। और मैं यहाँ पे चिली भी डाल रही हूँ। तो ये जो लाल चिली हो जाती है, फ्रेश चिलीज़ हैं ये, मैंने ये वाली ली है। इनको हल्का सा मैंने मैश कर दिया है। उसके बाद हम इसको इस तरह से मिक्स कर देते हैं। तो सारी चीज़ों को आपको मिला देना है। पानी हम इसमें बिल्कुल नहीं डालेंगे क्योंकि इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो एकदम परफेक्ट है। अगर आपको ज़रूरत लगती है तो ही डालें।
तो यहाँ पे हमने एडिशनल कुछ चीज़ें डाल दी हैं, अब हम इसमें इनो भी डाल देते हैं। तो एक सैचेट हमें पूरा इनो का डाल देना है, तो वन टीस्पून हमें पूरा इनो डालना है और इसे मिक्स कर देंगे अच्छे से। अगर आप ये idli प्लेन खाना चाहते हैं तो आप इसमें जितनी भी हमने एडिशनल चीज़ें डाली हैं उन्हें हटा सकते हैं और प्लेन भी बना सकते हैं, या आपको और कोई सब्ज़ी पसंद है तो वो इसमें ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे बैटर हमारा हो गया है तैयार, अच्छे से इनो मिक्स हो गया है। सीधा इसे हम मोल्ड में ट्रांसफ़र कर देंगे, बैटर को हम बिल्कुल भी रखेंगे नहीं, इसे आप सीधा स्टीम करें। तो बैटर को एक एक करके सब मोल्ड में भर देंगे और मैं पूरा ऊपर तक भर रही हूँ ताकि हमारी ये जो idli है एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी और काफ़ी मोटी सी बने, जो खाने में और भी ज़्यादा स्पॉन्जी लगती है। तो अच्छे से मैंने इसे टैप कर दिया है, सीधा इसे स्टीम कर लेते हैं। सबसे पहले तो आप बर्तन लें बड़ा सा जिसमें आप अच्छे से अपने बर्तन को रख सकें और फिर इसके अंदर स्टैंड रख के मोल्ड को प्लेस कर देंगे। तो मोल्ड एकदम सीधा रखें और इसे हम कवर कर देते हैं। तो इसका जो अप्पम पैन का लिड है उससे कवर करें और फिर इसे एक और आप ढक्कन से कवर कर दें। तो बर्तन के अंदर आपको पानी भी रखना है और यहाँ पे पाँच छः मिनट के लिए मैंने इसे स्टीम कर लिया है। अगर पानी ख़त्म हो जाए तो आप उसको चेक करते रहें और डाल सकते हैं। आपको ये हाई फ्लेम पे स्टीम करनी है, तभी ये पाँच छः मिनट में बनके तैयार हो जाती है। तो हम इसे चेक कर लेते हैं एक बारी। तो आप नाइफ़ डालकर चेक कर सकते हैं। अगर आपका नाइफ़ ड्राई निकल रहा है तो आप समझ जाएँ हमारी ये जो idli है बनके तैयार हो गई है और इसे हम निकाल देते हैं। अगर वो गीला निकला है तो आप इसे और स्टीम कर सकते हैं। तो यहाँ पर idli हमारी तैयार है और मैं इसे का ठंडा होने का इंतज़ार बिल्कुल नहीं करना है, हम इसे तुरंत निकाल लेंगे और गर्मा गर्म खाएंगे क्योंकि ये बहुत अच्छी लगती है गर्मा गर्म ही। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी जो idli है आसानी से निकल जाती है। अब ये काफ़ी ज़्यादा गर्म है तब भी ये आसानी से बाहर आ जाती है। ये देखिए, तो मैंने इसे इमीडिएटली ही निकाल लिया है और idli हमारी बहुत आसानी से बाहर आ जाती है। तो सारी idli को हम निकाल देते हैं और अभी मेरे पास काफ़ी सारा बैटर बचा हुआ है। तो सेम इसी प्रोसेस से हम क्या करते हैं, ग्रीस कर देते हैं मोल्ड को और वापस से सेम वही प्रोसेस है इसको स्टीम करने का। तो पहले बैटर को मैं मिला दूंगी ताकि इनो इसमें एक्टिव रहे और इसे हम सीधा डाल देते हैं इस मोल्ड में। तो सेम इसी तरह से हम इसे भी स्टीम करके तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए हमारी बहुत सारी मिनी idli बनके तैयार होगी। आप देख सकते हैं कितनी सारी idli बनी है। आप चाहें तो इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं, ये ऐसे भी बहुत अच्छी लगती हैं, लेकिन इसके फ्लेवर को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए मैं इसका तड़का तैयार करूँगी। आप चाहें तो बिना तड़का के ऑयल फ्री खा सकते हैं इसे। तो तड़का के लिए हमें थोड़ा सा तेल चाहिए होगा, एक छोटा चम्मच। पैन को गर्म कर लें और तेल को भी गर्म हो जाने दें। फिर हम इसमें सरसों के दाने डालेंगे आधा छोटा चम्मच जितने, और साथ ही में करी पत्ता भी डालेंगे। करी पत्ता से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। तो इसमें करी पत्ता डाल देते हैं पाँच से छः और इनको हल्का सा फ्राई हो जाने देते हैं ताकि इनकी खुशबू आ जाए। तो गैस को कम करके आप idli डालना शुरू कर दें, क्योंकि हमें हाई फ्लेम पर इसको बिल्कुल भी नहीं डालना है, नहीं तो idli फ्राई हो जाएगी, फिर इतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। इसको सॉफ्ट और स्पॉन्जी ही रखना है, एकदम स्टीम वाला फ्लेवर ही रहना चाहिए। बस हमने तड़का को इसके ऊपर लगा दिया है, इसलिए हमने इसका तड़का तैयार किया और तड़का में इसको डाल दिया है। Idli को हम पलट देते हैं ताकि तड़का हर तरफ लग जाए और इसका फ्लेवर आ जाए।
तो इस स्टेज पे आप गैस को बिल्कुल बंद कर दें और हमारी ये जो idli है तड़का वाली तैयार हो गई है। तो आप चाहें तो इसे शेक कर सकते हैं पैन को ताकि तड़का अच्छे से इस पर लग जाए। ये लीजिए हमारी गर्मा गर्म मिनी idli बनके तैयार हो गई है, जिसका जो टेस्ट है वो बहुत ही औसम आता है, खाने में एकदम लाइट है, ब्रेकफास्ट के लिए एकदम परफेक्ट है। अगर कोई idli नहीं भी खाता है ना, उसे भी ये idli बहुत पसंद आएगी। तो एक बार ज़रूर बनाएं और अपने एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें मुझे कमेंट करके आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। मुझे तो ये बहुत अच्छी लगी क्योंकि इतनी सॉफ्ट स्पॉन्जी है, लाइट है, ऑयल फ्री भी है। अगर आप इसमें तड़का नहीं डालें तो। रेसिपी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।